करेंगे छत्तीसगढ़ की प्रमुख और बड़ी खबरों की। Raipur से खबर मिल रही है, जहाँ मंत्रिमंडलीय उप समिति की जो बैठक चल रही थी वो बैठक खत्म हो गई है। बैठक खत्म होने के बाद खबर मिली है कि इस पर मंथन किया गया और एक लक्ष्य रखा गया है धान खरीदी का। निर्धारित किया गया है लक्ष्य एक करोड़ पांच लाख मीट्रिक टन का। साथ ही किसानों के बारदाने में धान की खरीदी होगी। जूट कमिश्नर से अब तक 30 फीसदी बारदाने उपलब्ध हुए हैं। धान खरीदी की तारीख अभी तय नहीं हो सकी है। कृषि मंत्री ने इस बात की जानकारी दी। कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने बताया एक करोड़ पांच लाख मीट्रिक टन धान खरीदी का लक्ष्य है।
आज की बैठक में लगभग जो लक्ष्य है एक करोड़ पाँच लाख मीट्रिक टन से अधिक की धान की खरीदी का हमारा लक्ष्य है और उसके लिए आवश्यक जो भी संसाधन की जरूरत है उसके संदर्भ में आज की बैठक में निर्णय लिया गया। आवश्यक बारदाने की जो जरूरत है उसके लिए विभाग को निर्देश दिए गए हैं। जूट कमिश्नर को जो आदेश मिले हैं, अभी तक की जो प्राप्तियाँ और वहाँ के आदेश हुए हैं वो केवल 30% बारदाने की पूर्ति संभावित दिखाई दे रहा है।
इस खबर पर ज्यादा बातचीत जानकारी के लिए रुख करेंगे विशेष संवाददाता मोहन तिवारी का हमारे साथ इस वक्त जुड़ गए हैं। मोहन, जो बैठक चल रही थी मंत्रिमंडलीय उप समिति की, आ, क्या बैठक में चर्चा हुई, क्या है जानकारी?
देखिए दीपक, आने वाला जो नवंबर महीना है वो धान खरीदी के लिहाज से काफ़ी अहम माना जाता है, क्योंकि नवंबर महीने से धान की आवक लगातार बढ़ जाती है। कटाई का काम जो है वो अंतिम चरण में नवंबर में देखने को मिलता है। आमतौर पर एक नवंबर को छत्तीसगढ़ में धान खरीदी शुरू होती थी, लेकिन पिछले कुछ सालों से कुछ जलवायु परिवर्तन की वजह से, बारिश की लेट की वजह से धान की आवक में बदलाव हुआ है। इसलिए तैयारी के लिहाज से इस कैबिनेट की सब कमेटी की बैठक को काफ़ी अहम माना जाता है। पिछले चार महीने से लगातार ये कैबिनेट सब कमेटी की बैठक इस बात की रिव्यू कर रही है कि किस तरीके से धान खरीदी की जाए, उस धान खरीदी के लिए जो आवश्यक तैयारियाँ हैं वो कहाँ तक पहुँची है। तो आज की बैठक इसलिए अहम थी क्योंकि आज की बैठक में काफ़ी कुछ हद तक जो तैयारियाँ हैं वो अंतिम चरण में हैं और उसके आधार पर सरकार को बड़े फैसले लेने हैं। कैबिनेट सब कमेटी के जो फैसले हैं या अनुशंसाएं हैं उसे कैबिनेट अपनी अंतिम मोहर लगाकर अमली जामा पहनाने का काम करती है। तो आज कैबिनेट सब कमेटी ने यह तय कर लिया है धान की अब तक की बुआई के हिसाब से कि छत्तीसगढ़ में इस बार सबसे ज़्यादा ऐतिहासिक धान का उत्पादन होने जा रहा है, जो कि एक करोड़ मीट्रिक लाख टन से ऊपर का होगा। तो वो लक्ष्य तय कर लिया गया है। लेकिन अब इस खरीदी के लिए जो आवश्यक तैयारियां होती हैं, धान खरीदी केंद्रों में रखरखाव की तैयारियां और सबसे अहम बारदाना खरीदी के लिए व्यवस्थाएं करना, उस ओर सरकार ध्यान दे रही है। हालाँकि जूट कमिश्नर की ओर से जो आश्वासन दिया गया है वो छत्तीसगढ़ के जो मांग है उस लिहाज से काफ़ी कम है। तो अन्य व्यवस्थाएँ कैसे की जाए, क्या बाहर से खरीदी हो सकती है, प्राइवेट लोगों से कैसे खरीदी होगी, तो इन सब बातों को आज डिस्कस किया गया है कैबिनेट सब कमेटी की बैठक में। तो धान धान खरीदी के लिए जो समितियां हैं उन्हें आवश्यक निर्देश देना, धान समितियों की संख्या को बढ़ाना और बारदाने की आवश्यक व्यवस्थाओं को करना, इन सब बातों को आज कैबिनेट सब कमेटी में डिस्कस किया गया और सबसे महत्वपूर्ण लक्ष्य तय कर दिया गया है, जिसके आधार पर अब पैसे की व्यवस्था और अन्य व्यवस्थाओं को सरकार जल्द से जल्द करने की कोशिश करेगी। जी।
चलिए, बहुत शुक्रिया मोहन इस खबर पर बातचीत के लिए, विस्तार पूर्वक जानकारी देने के लिए। बैठक से जुड़ी अपडेट मोहन ने दी है, बताया है कि किसानों के बारदाने में अब धान की खरीदी करने का फैसला लिया है सरकार ने और जो भी संसाधनों की कमी है वो संसाधन भी उपलब्ध कराए जाए, इस पर सरकार की कोशिश है। एक करोड़ पाँच लाख मीट्रिक टन धान खरीदी का लक्ष्य रखा है।